टीव इंडास्ट्री और बॉल्लिवूद इंडास्ट्री के अभिनेट या अकसा सोचिल मीडिया पर अपने बोल्ट ग्लामर सब्तार को लेका च्छाई रहती हैं। अपने एक अदा से वो लाखों लोगों के दिलों पर आज राज करती हैं। लेकिन कि आप जानते हैं कि और फिजावीद भी महस दस सालों में पेहद बदल गाई हैं। उनका शौकिंग ट्रांस्वर्मेशन देखने को मिला है। लखनों की ये लड़की आज मुंबई की खु और कैसे उनका ये रूप बदला। और आज हम आपके लिए लेकर आएं हैं उनकी इंस्ट्राग्राम प्रोफाइल से उनकी कुछ ऐसी चुरिंदा तस्वीर हैं जो हैं उनका शौकिंग ट्रांस्वर्मेशन भी हम आपको दिखाएंगे इस वीडियो के जरिये। अगर आप उनकी तस्वीर बेहत खुबसूरत हैं छोटी से उपर में उनकी चंचल हसी बेहत पसंद की जा रही है और उनकी आँखों में वो चमक भी देखने को मिल रही है जो आज भी देखने को ही मिल जाती है इसके अलावा उनकी स्कूल के वक्त की एक और तस्वीर है जब वो शाय भी देखने को मिल रही है वह आपको बता दें कि अपने स्कूल के पढ़ाई सिटी मॉन्टेस्री स्कूल से की है और यह फोटो लखनाओ की है जहां वो अपनी सहेली के साथ नाजर आ रही है इसके अलावा ओर्फी ने ब्लाक औन वाइट फोटो भी श्रेयर की है जिसमें बेहत खुबसूरत लग रही है उनके आँखों पें बेहती अदाएं दिखाई दे रही है उनके आँखों की खुबसूरती अदाएं और साथी साथी शरारती भरापन भी देखने को मिल रहा है इसके अलावा आग्रो सुर्फिज जावेद ने अपने कॉलिज के टाइम की एक तस्वीर शेयर की है जिसमें वो बेदी खुबसूरत अंदाज में जीन्स टॉप पहने नजर आ रही है इस जोरान आप देख सकते हैं कि उन्होंने अपने बालों में कलरिंग भी की हुई है उन्होंने अपने आदे बालों को हाइलाइट करवाया हुआ है और पुफ ब संद किया जा रहा है अपने कॉलिज ट्राइब में उन्होंने आमिट यूनिवोसिटी से मास क्योमिनिकेशन किया और इस दौरान उनका फैशन सिंस भी काफी बदला इसके लावा भी कई और तस्वीरे हैं जिन में उर्फी जावेद हाथ में स्लिंग बाग कैरी किये और ब जाकर मत्था भी टेका था विल इसे के बाद साल 2016 में जब वो मुंबई आई और वहीं पर रहने लगी तब उनका अंदाज भी बदला और उन्होंने अपनी कई बिकनी तस्वीरे भी सोचल मीडिया पर शेयर की आप देख सकते हैं कि पूल किनारे खड़ी सोचल मीडिया प पहने हुए भी अपनी कई तस्वीरे शेयर कर चुकी हैं आक्टरस हमेशा ही अपनी शॉट ब्रॉसिस की तस्वीरों को लेकर भी सोचल मीडिया पर सुर्कियों का हसा बन जाते हैं कॉल इस टाइम पर भी वो काफी जादा चोटे-चोटे कपड़े पहना करती थी बड़े अपनी पंत का रूल उन्होंने प्ले किया था और इसके बाद वो कई सारे शोज में भी नाजर आएं थी हालंकि आपको बता दें कि अक्टरस उर्फी जावेद को भी थे साल देखा गया था बिग बॉस ओटी टी में और वो जल्दी ही पंज़ाबी म्यूजिक इंडस्ट् को लेकर सुर्ख्यों का हस सब बनी रहती है वो उर्फी जावेद अपनी स्कूल और कॉलिज ट्राइम में बेहर सिंपल थी लेकिन काफी जादा ट्रेंडी भी थी विल दोस्तों आप हमें कॉमेंट करके ज़रू बताएं कि आक्टरस उर्फी जावेद का इस जबदस ट्रा अझाले